हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं Vaibhav Dubey और यह है आपका प्यारा सा चैनल MPhy Center. स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डेविसन तथा जर्मर प्रयोग, यानी डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट। यह Modern Physics का लेक्चर नंबर फाइव है और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड के एग्जाम से, ठीक है ना। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट है तो हंड्रेड परसेंटेज इस वीडियो में आपका डाउट क्लियर होने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके नोट्स का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर के इसका नोट्स आप लोग आसानी से बड़े आराम से बना लीजिएगा। यहाँ पे केवल और केवल चीज़ों को आपको केवल समझना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डेविसन और जर्मर एक्सपेरिमेंट को धुआं धुआं करते हैं, एकदम आसान तरीके से आपको समझाते हैं। चलिए देखिए, बात उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी की है बच्चों। उन्नीस सौ चौबीस में एक वैज्ञानिक आए डी ब्रॉगली, नाम तो सुना होगा। लेक्चर नंबर फोर में हमने इनके हाइपोथेसिस के, इनके अभिधारणा को बहुत डिटेल में पढ़ा था। इन्होंने बताया कि कोई भी कण है, अगर वह कण गतिमान है, कैसा है, गतिमान है, तो उससे संबद्ध होंगे तरंग, ठीक है। यानी कोई भी गतिमान कण संबद्ध रखता है तरंग का, अर्थात उस कण से एक संबद्ध रहेगा तरंग, यानी ऑटोमेटिक उसमें तरंग का गुण आ जाएगा, ठीक है ना। इन्होंने बताया कि जो तरंग होता है उसका नाम इन्होंने रखा डी ब्रॉगली तरंग। उसका नाम इन्होंने क्या रखा, डी ब्रॉगली तरंग। बहुत डिटेल में प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा था। और उसकी जो तरंग दैर्ध्य थी, डी ब्रॉगली तरंग की जो तरंग दैर्ध्य थी, उसको इन्होंने कहा डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य। क्या कहा बच्चों, डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, ठीक है ना। और इन्होंने बताया जो डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य का मान होता है वह होता है lambda is equal to H upon P, जहां एच है प्लांक कांस्टेंट, पी है उस मूविंग कण का, उस गतिमान कण का क्या, मोमेंटम, यानी कि संवेग, ठीक है ना। इन्होंने बताया ये सब चीजें इन्होंने बताई, मुजबानी बताया, कोई विशेष प्रयोग इन्होंने नहीं किया या फिर इन्होंने इन चीजों को प्रूफ नहीं किया था, ऐसे ही बता दिया। इन्होंने बताया कि कोई भी गतिमान कण है उसे एक संबंध होगा तरंग, उस तरंग का जो तरंग दैर्ध्य होगा लैम्डा बराबर एच अपान पी होगा। यदि कोई इलेक्ट्रॉन है, उसी आधार पर इन्होंने बताया कि कोई अगर इलेक्ट्रॉन है उसको भी बोल्ट पर त्वरित किया जाए तो उसका जो तरंग दैर्ध्य होगा वह बारह दशमलव दो सात बटे अंडर रूट भी एंगस्ट्रॉम होगा। इन चीज़ों को भी हमने प्रीवियस लेक्चर में प्रूव किया था। ये सब चीज़ें इन्होंने क्लियर कर दिया।
लेकिन इसके विषय में कोई विशेष प्रूफ नहीं दे पाए। ठीक है, तो इस विषय में प्रूफ देने आए 1927 ईस्वी में डेविसन और जर्मर ने। डेविसन और जर्मर ने अपने एक्सपेरिमेंट के द्वारा ये सिद्ध कर दिया कि कोई भी गतिमान कण है उस गतिमान कण से तरंग एक संबद्ध होगा। ठीक है ना, इन्होंने प्रूफ किया कि कोई भी कण है गतिमान कण, वह क्या दिखाएगा, वेव नेचर को दिखाएगा। तो इनकी प्रायोगिक व्यवस्था को इन्होंने कैसे पूरा का पूरा प्रयोग किया, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग चले स्टडी करते हैं। तो डेविसन और जर्मर ने क्या किया शायद से आप समझ गए होंगे, कहीं से किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी डेविसन और जर्मर एक्सपेरिमेंट के बारे में। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले डेविसन और जर्मर ने क्या किया, एक फिलामेंट लिया बच्चों, ठीक है ना, क्या लिया, एक फिलामेंट लिया। कुछ इस प्रकार का उनका फिलामेंट था और इस फिलामेंट को एक लोअर टेंशन के साथ जोड़ दिया। 6 बोल्ट 12 बोल्ट के साथ इन्होंने क्या कर दिया, जोड़ दिया, लोअर टेंशन के साथ जोड़ा। ठीक है, इससे क्या होंगे, इस विभव के साथ यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। अरे ये इसको क्या करेगा, इस फिलामेंट को एनर्जी प्रदान करेगा। एनर्जी जब पाएगा तो यहां से क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। और क्या किया बच्चों इन्होंने, देखिए यहां से इन्होंने कुछ इस प्रकार से इसको कर दिया है। देखिए एक गन के रूप में जो भी इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसको एक गन का रूप दिया, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो भी निकल रहा है वो एक बहुत स्मॉल, ये जो है बहुत स्मॉल छोटा सा एकदम छिद्र है, ठीक है ना, ये बहुत स्मॉल, इसको बोलिए ये बहुत स्मॉल छोटा सा छिद्र है, यानी कि जो भी इलेक्ट्रॉन निकलेंगे इस छोटे से छिद्र से होकर के यहां से बाहर निकल पाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद इस पूरी की पूरी व्यवस्था को इन्होंने एक हाई टेंशन सेल के साथ जोड़ दिया। पूरी की पूरा जो सिस्टम था इसको बहुत ही उच्च विभव के साथ जोड़ दिया, ठीक है ना, पूरी की पूरी व्यवस्था उच्च विभव के साथ जोड़ दी गई है, ठीक है ना। और बच्चों ये जो विभव है वह हाई टेंशन, इसका विभव बहुत ऊंचा है और ये परिवर्तित है, यानी कि इसके विभव को परिवर्तित किया जा सकता है। ये जो विभव इन्होंने लगाया इसको अपने हिसाब से कम ज़्यादा कम ज़्यादा किया जा सकता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, इसका काम क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उस इलेक्ट्रॉन को ये वोल्टेज त्वरण देगा, यानी कि यहां से निकले तो झटाक से नीचे आएंगे। इसका काम क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उस इलेक्ट्रॉन को ये त्वरण देगा, यानी कि त्वरित गति प्रदान करवाएगा जो भी इलेक्ट्रॉन यहां से मूव करने वाले हैं, ठीक है ना। इसके ठीक नीचे बच्चों यहां पे इन्होंने निकल का क्रिस्टल रख दिया। यहां पे इन्होंने क्या किया, ये हमारा क्या है, निकल का क्रिस्टल है, दिख रहा है, I hope आपको दिख रहा होगा। ये क्या है हमारा, निकल क्रिस्टल है, ठीक है ना, निकिल क्रिस्टल है, यानी कि जो भी इलेक्ट्रॉन यहां से निकलेगा वो इस निकिल के क्रिस्टल पर ऐसे लंबवत आकर के गिरेगा, ठीक है ना। उसके बाद इन्होंने क्या किया, इसके बाद इन्होंने एक ऐसा वृत्ताकार, ठीक है ना, वृत्ताकार पैमाना लिया, कुछ इस प्रकार से वृत्ताकार पैमाना लिया, ठीक है ना। इस वृत्ताकार पैमाने पर इन्होंने क्या किया बच्चों, यहाँ पे एक सिलेंडर लगा दिया, यानी कि इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करने वाला, कलेक्टर जिसे आप कह सकते हैं, ठीक है ना। ये आपका क्या है, इलेक्ट्रॉन को कलेक्ट करने वाला कलेक्टर लगाया, और इस कलेक्टर के साथ इन्होंने गैल्वानोमीटर को जोड़ दिया। और ये जो आपका है वृत्ताकार स्केल जो है बच्चों, इसको ऐसे सेटिंग किया कि इसको ज़रूरत के हिसाब से चाहे जिधर ऊपर नीचे दाएं बाएं आप घुमा सकते हैं। ये जो स्केल इन्होंने लगाया है, इस स्केल को इस प्रकार से व्यवस्थित किया डेविसन और जर्मर साहब ने कि पूरे के पूरे स्केल को जरूरत पड़ी ऐसे पकड़ करके ऊपर कर सकते हैं, जरूरत पड़ी नीचे कर सकते हैं, जरूरत पड़ी इधर ला सकते हैं, जरूरत पड़ी नीचे जा सकते हैं, यानी जहां जरूरत पड़ेगी इस पूरे के पूरे स्केल को क्या करेंगे, इस पूरे के पूरे स्केल को आप लोग ले जा सकते हैं, ठीक है। तो ये उनकी प्रायोगिक व्यवस्था है। इसी प्रायोगिक व्यवस्था के द्वारा, यानी कि देखिए इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऐसे होकर के जाएंगे, इसमें कलेक्ट होंगे, ठीक है ना। तो पहले फिगर बनाइए, छोटा सा फिगर है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। ये देखिए जो कलेक्टर रखा है इसको इन्होंने नाम दिया है फैराडे सिलेंडर। ये क्या है, फैराडे सिलेंडर है, ठीक है ना। ये हमारा क्या है, फैराडे सिलेंडर है। तो यही उनका पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट है। एक बार हम चेक करते हैं आपको सब कुछ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। हाँ, चीज़ें एकदम स्पष्ट दिख रही हैं, कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ये आपका क्या है, फिलामेंट है, ये आपका फिलामेंट है और इसके गन के रूप का बनाया गया है ताकि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकले वो एकदम पतले मार्ग से निकले, ताकि जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो एक बीम का निर्माण कर सके, ठीक है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन पुंज बाहर निकलते हैं, ये सब क्या है, इलेक्ट्रॉन है। यहाँ से क्या बाहर निकल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन पुंज बाहर निकल रहे हैं, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन पुंज, ठीक है। फिगर बन गया। तो इस चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं, हम समझना प्रारंभ करते हैं। हमें इन्होंने क्या दिखाया कि जो ये इलेक्ट्रॉन पुंज हैं ये पार्टिकल नेचर के साथ साथ वेव नेचर को भी शो करते हैं। ये बात इस प्रयोग के द्वारा डेविसन और जर्मर साहब ने 1927 ईस्वी में प्रूफ किया और इसके लिए इन्हों नोबेल पुरस्कार भी मिला है। इस बात को प्रूफ करने के लिए डेविसन और जर्मर साहब को नोबेल पुरस्कार भी मिला है। चलिए देखिए इन्होंने क्या किया। सबसे पहले इन्होंने ये जो वोल्टेज था, इस वोल्टेज को लो रखा, लगभग 10, 20, 25, 30 तक रखा इन्होंने। ये जो वोल्टेज है ये परिवर्ती है, मैंने ऑलरेडी आपको पहले बताया, यानी इसके वोल्टेज को कम या ज़्यादा किया जा सकता है, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, वोल्टेज को थोड़ा सा कम रखा। जब वोल्टेज कम रखा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, इसके कारण यहाँ से ये क्या करेगा, इसको त्वरित गति प्रदान करेगा। त्वरित गति जब प्रदान किया, इन्होंने देखा इन वोल्टेजों पर, कम वोल्टेजों पर यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन निकले इससे टकराए, इस निकल के क्रिस्टल से टकराए, टकराने के बाद समान रूप से चारों ओर फैल गए। अब आप कहेंगे कि कैसे इनको पता कि चारों ओर समान रूप से फैल गए, तो ये क्या किए, इस स्केल को चारों साइड ऐसे ऊपर नीचे दाएँ बाएँ लेकर के गए। ये गैल्वानोमीटर की जो सुई है सभी जगह लगभग लगभग समान विक्षेप दिखा रही थी, यानी कि सुई जो थी ऐसे हल्का सा ऐसे घूम रही थी, ठीक है ना। अब देखिए, अब आप कहेंगे कि ये सुई कहाँ से घूमेगी। अब जैसे यहाँ से इलेक्ट्रॉन आए, इस पे टकराए, चारों ओर फैल गए, तो ये जिधर जाएगा, इसको इस कोल को जिधर लेकर के जाएँगे, इसमें इलेक्ट्रॉन कलेक्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन कलेक्ट होंगे, यानी कि गैल्वानोमीटर में विक्षेप होगा। अरे इलेक्ट्रॉन के प्रवाह के दर को धारा कहते हैं, तो जैसे इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होंगे इसमें धारा प्रवाहित होगी और गैल्वानोमीटर की सुई विक्षेप करेगी। तो इस स्केल को चारों तरफ ऐसे लेकर के गए, सभी जगह इन्होंने देखा कि इस गैल्वानोमीटर में जो विक्षेप है वह क्या है, लगभग लगभग बराबर है। अर्थात ये जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं ये कैसे दिखा रहे हैं, पार्टिकल नेचर को दिखा रहे हैं बच्चों, पार्टिकल नेचर। अब आप कहेंगे कि कैसे पार्टिकल नेचर दिखा रहे हैं, क्योंकि पार्टिकल जो कण होते हैं, कण प्रकृति, उनकी यह प्रकृति होती है कि किसी भी वस्तु से टकराएँगे, टकराने के बाद चारों दिशाओं में समान रूप से फैल जाएँगे। तो इलेक्ट्रॉन भी इस क्रिस्टल से टकराया, टकराने के बाद चारों तरफ समान रूप से फैल गया। कैसे हमें पता चारों तरफ से? ये जो गैल्वानोमीटर की सुई थी ये सभी दिशाओं में समान समान विक्षेप दिखा रही थी। अर्थात ये जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसी प्रकृति कर रहे हैं, कण प्रकृति के हैं। इलेक्ट्रॉन कण प्रकृति के होते भी हैं, पार्टिकल नेचर के होते भी हैं, ठीक है ना। अब यहाँ से बातें कुछ क्लियर हुई, कण प्रकृति है और ये कण जो है वो मूव कर रहा है, गति कर रहा है। अब इन्होंने क्या किया देखिए, अब इन्होंने ये जो आपका वोल्टेज है इस वोल्टेज को बढ़ाया, इस वोल्टेज को क्या किया, बढ़ाया, बढ़ाते बढ़ाते लेकर के 44 वोल्ट तक, कहां तक लेकर गए, 44 वोल्ट तक। 44 वोल्ट पर लेकर के गए तो यहां से और त्वरित होंगे, जितना वोल्टेज बढ़ाएँगे इलेक्ट्रॉन उतना ज्यादा त्वरित होंगे, उतने ज्यादा आकर के यहां से टकराएँगे। जब 44 वोल्ट रखा, 44 वोल्ट रखने के बाद ये जो स्केल था इस स्केल के चारों तरफ ऐसे लेकर के घुमाया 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 घुमाया, अरे एक स्थान इनको ऐसा मिला जहाँ इस गैल्वानो के मीटर की जो सुई है वो ज्यादा डिफ्लेक्ट कर गई, ज्यादा डिफ्लेक्ट कर गई बच्चों। एक स्थान इनको मिला इस 44 वोल्ट के विभव पर, जहां पे गैल्वानोमीटर की सुई सभी जगह तो एकदम आराम से आराम से आराम से आराम से थोड़ा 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 कर रहा था, लेकिन एक ऐसा स्थान मिला इनको, मान लेते हैं यहाँ पे, जहां पे इसकी सुई ज़्यादा डिफ्लेक्ट की, ज़्यादा डिफ्लेक्ट की। इसके बाद इन्होंने वोल्टेज को और बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाते बढ़ाते उसको कितने वोल्ट पर ले गए, चौवन वोल्ट पर ले गए। कितने वोल्ट पर ले गए, चौवन वोल्ट पर। चौवन वोल्ट पर ले जाने के बाद इस जो स्केल है, हमने ऑलरेडी बताया, स्केल को चारों तरफ ऐसे घुमा सकते हैं, ऐसी व्यवस्था के द्वारा ये बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसको ले जा रहे थे, ले जा रहे थे, ऐसे घुमा रहे थे, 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 सभी जगह स्केल समान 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 ऐसे था, मतलब हल्का फुल्का डिफ्लेक्ट कर रहा था, बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्ट नहीं कर रहा था। एक ऐसा स्थान इनको मिला जहां पे बहुत ज़्यादा मैक्सिमम ये जो सुई थी वो मैक्सिमम डिफ्लेक्ट कर गई, यानी यहां पे गैल्वानोमीटर की जो सुई है वो बहुत ज्यादा डिफ्लेक्ट कर रही है। यानी कि वह स्थान कितने अंश के कोण पर मिला, इससे 50 डिग्री के कोण पर मिला। फाइव is equal to कितने अंश के कोण पर मिला, 50। यानी इससे 50 अंश के कोण पर जब ये स्केल गया तो स्केल के ऑटोमेटिक गैल्वानोमीटर में बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्ट देखने को मिला। बाकी सब वो नीचे लेकर के आ रहे हैं, हल्का सा सुई विक्षेप कर रही है, और नीचे लेकर के हल्का सा, ऊपर लेकर के जा रहे हैं, बहुत हल्का सा विक्षेप कर रहा है। लेकिन जब इसके साथ 50 डिग्री पर ले गए बच्चों, तो ये गैल्वानोमीटर की सुई बहुत ज़्यादा विक्षेप कर गई, बहुत ज़्यादा विक्षेप कर गई, मैक्सिमम विक्षेप दिखा रहा है। यानी कि चौवन वोल्ट पर, चौवन वोल्ट पर और फाइव बराबर 50 डिग्री पर ये जो गैल्वानोमीटर की सुई है वो अधिकतम विक्षेप दिखा रही है। इसके कहने का मतलब है कि कुछ जगह पे एकदम कम, कुछ जगह पे बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्शन क्या है, कुछ जगहों पे एकदम कम, कुछ जगहों पे अधिकतम। यानी जहां कम होगा वहां पे विनाशी व्यतिकरण बन रहा होगा, जहां पे ज्यादा एकदम होए वहां पे संतोषी व्यतिकरण। यानी इनको कुछ कुछ लगने लगा, जरूर ये जो मूविंग पार्टिकल्स हैं ये वेव की तरह व्यवहार कर रहे हैं। कैसे इन्होंने पता लगाया कि यहाँ, यहाँ कहाँ, यहाँ पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्ट है उनका संतोषी व्यतिकरण हो रहा होगा, जहाँ पे एकदम कम का विनाशी व्यतिकरण हो रहा होगा। ये तो कहाँ हो रहा था, वेव में हो रहा था। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इसके बाद इन्होंने क्या किया, लैम्डा जो डी ब्रॉगली साहब ने तरंगदैर्ध्य का समीकरण दिया था, किसी भी, भी इलेक्-, भी वोल्ट पर भी विभवांतर पर कोई इलेक्ट्रॉन त्वरित किया जाता है तो उसका जो तरंगदैर्ध्य होता है वह two, twelve point two seven upon under root V angstrom होता है। तो इन्होंने देखा कि सबसे ज़्यादा विभवांतर कितने देरी पर ये त्वरित हो रहे थे, चौवन वोल्ट, यानी V is equal to कितना था, चौवन वोल्ट, फिफ्टी फोर वोल्ट, ठीक है ना। अब इसको इन्होंने सॉल्व किया, सॉल्व करके आप सॉल्व करेंगे तो लगभग 1.67 एंगस्ट्रॉम मिलेगा। यानी कि जो तरंगदैर्ध्य मिला चौवन वोल्ट पर जो तरंग दैर्ध्य मिलेगा डी ब्रॉगली इक्वेशन से वह कितना मिलेगा? 1.67 एंगस्ट्रॉम का मिलेगा। अब इन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट किया, ये चीजें ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटेड थी, पहले से ही प्रयोग में थी। ये जो चीज अब इन्होंने बताया उसी सिद्धांत पर इसको सिद्ध किया कि वेव नेचर है, वो चीज ऑलरेडी क्या थी, पहले से प्रूफ हुई थी। इन्होंने कहा कि जो एक्स किरणें होती हैं जब किसी क्रिस्टल पर गिरती है, जब किसी क्रिस्टल पर गिरती है और इन एक्स किरणों का जो तरंग दैर्ध्य होता है वह कितना होता है, 1.6 एंगस्ट्रॉम होता है। जब 1.67 एंगस्ट्रॉम वाली एक्स किरणें किसी क्रिस्टल पर गिरती है बच्चों और फाई बराबर 50 डिग्री होता है, तब वह विवर्तन की घटना को दिखाता है। कैसी घटना को दिखाता है? विवर्तन की घटना को दिखाता है। विवर्तन की घटना केवल और केवल कैसे प्रूफ हो सकती है? तरंग की प्रकृति से। विवर्तन की घटना दिखाना यानी तरंग प्रकृति को दिखाना, विवर्तन की घटना दिखाना यानी तरंग प्रकृति को दिखाना। ये चीजें ऑलरेडी प्रूफ थी। जब 1.67 एंगस्ट्रॉम वाला एक्स किरणें किसी क्रिस्टल पर गिरता है और फाई बराबर 50 डिग्री होता है, तब वह विवर्तन की घटना को दिखाता है। ठीक है, विवर्तन की घटना सिर्फ और सिर्फ किस प्रकृति से प्रकाश की देखी जा सकती है? तरंग प्रकृति से देखी जाती है। वही बात, यही कॉन्सेप्ट, ये जो कॉन्सेप्ट था डेविसन और जर्मर साहब ने यहां पे लेकर आया। इन्होंने कहा कि जो तरंग दैर्ध्य है 1.67 एंगस्ट्रॉम है, फाई का मान 50 डिग्री है, अर्थात ये जो इलेक्ट्रॉन पुंज हैं ये विवर्तन की घटना को दिखा रहे हैं। लैम्डा यानी तरंग दैर्ध्य 1.67 एंगस्ट्रॉम, फाई बराबर 50 पे विवर्तन की घटना होती है और विवर्तन की घटना यानी तरंग प्रकृति। वही चीज, ये जो इलेक्ट्रॉन पुंज था इसका तरंग दैर्ध्य कितना था? 1.67 एंगस्ट्रॉम, फाई का मान कितना था? 50 डिग्री। यानी ये इलेक्ट्रॉन पुंज किस घटना को शो कर रहे हैं? विवर्तन की घटना को शो कर रहे हैं। विवर्तन की घटना केवल और केवल किससे प्रूफ हो सकती है? प्रकाश, सॉरी, तरंग की प्रकृति से हो सकती है। यानी ये जो इलेक्ट्रॉन पुंज हैं, ये जो मूविंग पार्टिकल है, ये कैसी घटना दिखा रही है? तरंग प्रकृति को भी दिखा रही है बच्चों। ये कैसा दिखा रहा है? तरंग प्रकृति को भी दिखा रहा है। मूविंग नेचर तो है, पार्टिकल नेचर तो ये है। इस विवर्तन की घटना के द्वारा इन्होंने प्रूफ किया कि इलेक्ट्रॉन पुंज तरंग प्रकृति को भी दिखा रहे हैं, अर्थात कोई मूविंग पार्टिकल है, ये इलेक्ट्रॉन पुंज मूविंग पार्टिकल ही है। कोई भी मूविंग पार्टिकल है वो कैसी घटना दिखाएगा? पार्टिकल नेचर के साथ साथ तरंग प्रकृति को भी दिखाएगा, अर्थात द्वैती प्रकृति का होता है, दोहरी प्रकृति का होता है। ठीक है, तो इस बात से इन्होंने डी ब्रॉगली से आपके इक्वेशन को प्रूफ किया और बताया कि कोई भी मूविंग पार्टिकल है, कोई भी गतिमान कण है, उस गतिमान कण से एक तरंग संबद्ध रहेगा।
इस बात को इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा प्रूफ किया। तो I hope ये एक्सपेरिमेंट आपको समझ में आया होगा, कहीं से भी कोई भी डाउट अब आपको नहीं होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक।